अब हम गोलीय दर्पण में वस्तु की विभिन्न स्थितियों में प्रतिबिंब की स्थिति देखेंगे। यह प्रतिबिंब कहाँ पर बनेगा, कैसा बनेगा, इसकी प्रकृति क्या होगी। सबसे पहले हम अवतल दर्पण में अनंत पर रखी हुई वस्तु का प्रतिबिंब देखते हैं। जब वस्तु अनंत पर रखी होती है तो इसके, इससे निकलने वाली प्रकाश किरणें सदैव ही समांतर होती है। हम इस स्थिति में देखते हैं कि वस्तु अनंत पे है, सारी किरणें मुख्य अक्ष के समांतर हैं, पर प्रतिबिंब के निर्माण के लिए हमको केवल दो ही किरणों की आवश्यकता होती है। तो हम यहाँ पर दो समांतर किरणें लेते हैं। ये दोनों समांतर किरणें इस परावर्तक पृष्ठ से, इस अवतल दर्पण से परावर्तन के पश्चात कहाँ पर मिलेंगे? फोकस पर, जैसा कि हमने नियम पढ़ा था। वैसे ही यदि ये समांतर किरणें मुख्य अक्ष के समांतर नहीं हैं और किसी कोण पर इस अवतल दर्पण पर मिल रही हैं, तो परावर्तन के पश्चात ये फोकस समतल पर प्रतिबिंब का निर्माण करेंगी। यह प्रतिबिंब सदैव ही वास्तविक होगा, उल्टा होगा और फोकस पर बनने पर बिंदु आकार का होगा या फोकस तल पर बना तो ये वस्तु से काफी छोटा होगा। अब हम धीरे-धीरे वस्तु को अनंत से आगे की ओर लाते हैं और देखते हैं कि प्रतिबिंब की स्थिति, आकार और प्रकृति में क्या परिवर्तन होता है। अब नेक्स्ट स्थिति में वस्तु अनंत और वक्रता केंद्र के बीच में रखी हुई है। इस स्थिति में हमने पहली किरण ली जो कि मुख्य अक्ष के समांतर थी, परावर्तन के पश्चात यह कहाँ से गुजरेगी? फोकस से। अब हमने दूसरी किरण लिया है जो कि वक्रता केंद्र से गुजर रही है। वक्रता केंद्र से गुजरने पर यह परावर्तन के पश्चात वापस उसी दिशा में लौट जाएगी। इस बिंदु पर ये दोनों किरणें मिल रही हैं तो प्रतिबिंब भी यहीं बनेगा, यानी कि प्रतिबिंब कहाँ बन रहा है? फोकस और वक्रता केंद्र के बीच में। और ये प्रतिबिंब कैसा है? किरणों के वास्तविक मिलन से बना हुआ है, यानी कि ये वास्तविक प्रतिबिंब है जो कि उल्टा है और इसका आकार वस्तु के आकार से छोटा है। अब हम वस्तु को और आगे की तरफ लाते हैं। वस्तु को अब हम केंद्र पर लाकर रखते हैं। हमने फिर एक किरण ली जो कि मुख्य अक्ष के समांतर है, ये परावर्तन के पश्चात फोकस से गुजरेगी। दूसरी किरण यदि हम फोकस से गुजरता हुआ लेते हैं तो ये किरण परावर्तन के पश्चात समांतर हो जाएगी मुख्य अक्ष के, और इस बिंदु पर ये दोनों किरणें मिल रही है, यहाँ पर प्रतिबिंब का निर्माण होगा और ये प्रतिबिंब भी होगा वास्तविक, यानी कि उल्टा, और यहाँ पर जो प्रतिबिंब का आकार होगा बिल्कुल वस्तु के आकार के बराबर होगा।
अब हम वस्तु को और आगे की ओर ले जाते हैं। अब वस्तु को केंद्र और फोकस के बीच में रखते हैं। यहाँ पर हमने फिर एक किरण लिया है जो कि मुख्य अक्ष के समांतर है। ये परावर्तन के पश्चात फोकस से गुजरेगी। दूसरी एक किरण लेते हैं जो कि फोकस से गुजर रही हो, तो ये परावर्तन के पश्चात मुख्य अक्ष के समांतर हो जाएगी और इस बिंदु पर ये दोनों किरणें मिल रही हैं। यहाँ पर निर्माण होगा प्रतिबिंब का और ये प्रतिबिंब वास्तविक होगा, उल्टा होगा और वस्तु से बड़ा होगा। अब हम वस्तु को थोड़ा और आगे लाते हैं और इसे हम फोकस पे रखते हैं। इससे निकलने वाली समांतर किरण परावर्तन के पश्चात फोकस से गुजरेगी। दूसरी किरण एक ऐसी लेते हैं जो कि केंद्र से गुजर रही हो, तो परावर्तन के पश्चात भी ये विपरीत दिशा में उसी रास्ते पर ही चलेगी, यानी इसे केंद्र से होकर गुजरेगी। यहाँ पर हम देखते हैं कि ये दोनों किरणें जो परावर्तन के पश्चात हमको मिल रही हैं, ये आपस में कभी नहीं मिलती हुई नजर आ रही हैं, यानी कि ये दोनों आ, समांतर दिख रही हैं। और हम ये मान के चलते हैं कि समांतर रेखाएं अनंत पर मिलती हैं, तो इसका मतलब यहाँ पर जो प्रतिबिंब बनेगा वो अनंत पर बनेगा और ये प्रतिबिंब वास्तविक होगा और ये वस्तु से कहीं बड़ा होगा। वास्तविक होगा यानी ये उल्टा भी होगा। अब हम वस्तु को और आगे लाते हैं, यानी कि फोकस और ध्रुव के बीच में रखते हैं। यहाँ से भी निकलने वाली समांतर किरणें फोकस से होकर गुजरेंगी। दूसरी किरण हम ले रहे हैं जो कि वक्रता केंद्र से गुजर रही है, यह परावर्तन के पश्चात भी वक्रता केंद्र से ही गुजरेंगी। ये परावर्तन के पश्चात की दोनों किरणें ये आपस में कभी नहीं मिलेंगी क्योंकि इनके बीच की दूरी लगातार बढ़ते जा रही है, तो यहाँ पर वास्तविक प्रतिबिंब का निर्माण नहीं होगा। यदि हम किरणों को पीछे की ओर खींचे, यानी कि हम उस जगह से देखें जहाँ से दोनों किरणें आती हुई प्रतीत हो रही है, तो उस जगह पर यानी कि यहाँ पर प्रतिबिंब का निर्माण होगा और ये प्रतिबिंब आभासी प्रतिबिंब होगा। आभासी प्रतिबिंब यानी कि सीधा प्रतिबिंब होगा और ये प्रतिबिंब इस स्थिति में वस्तु से बड़ा होगा और ये दर्पण के पीछे की ओर बनेगा। अभी तक जितने भी प्रतिबिंब बन रहे थे वो दर्पण के सामने की ओर बन रहे थे, लेकिन ये आभासी प्रतिबिंब दर्पण के पीछे प्राप्त होगा। अब हम प्रतिबिंब का निर्माण उत्तल दर्पण में देखेंगे। ये उत्तल दर्पण में अनंत से लेकर चाहे किसी भी बिंदु पर रखो, हम ये देखते हैं कि यहाँ से निकलने वाली किरणें यदि दर्पण में टकराती हैं तो ये डाइवर्ज ही होंगी, मान लीजिए एक किरण हमने ऐसी ली है जो कि मुख्य अक्ष के समांतर है, तो ये कहाँ से गुजरती हुई नजर आएंगी? फोकस से। मतलब ये रिफ्लेक्ट तो बाहर की ओर जा रही है, लेकिन वो कहाँ से गुजरती हुई नजर आ रही है या आती हुई नजर आ रही है? फोकस से। और जो दूसरी किरण है जो केंद्र से जाती हुई नजर आ रही है, वो रिफ्लेक्शन के बाद भी उसी रास्ते में विपरीत दिशा में चलने की लगेंगे और इस जगह पर ये दोनों किरणें मिल रही हैं, यहाँ पर प्रतिबिंब का निर्माण होगा। यहाँ पर भी हम देख रहे हैं कि ये प्रतिबिंब दर्पण के पीछे की ओर बन रहा है और ये ऐसे बिंदु पर बन रहा है जहां पर किरणें आती हुई प्रतीत हो रही है, जहां से आती हुई प्रतीत हो रही है, मतलब यहाँ पर प्रतिबिंब आभासी और सीधा बनेगा और इस स्थिति में प्रतिबिंब वस्तु के आकार से छोटा बनेगा। तो इस प्रकार बच्चों हमने अवतल दर्पण और उत्तल दर्पण में विभिन्न स्थितियों में प्रतिबिंब का निर्माण देखा। अब मुझे ये बताइए कि आपको तीन दर्पण दिए गए हैं और उनमें से आपको पहचानने के लिए बोला जा रहा है कि कौन-कौन से दर्पण हैं, तो आप कैसे पहचानेंगे? सिंपल, पहले तो हम उसे छूकर पहचान लेंगे। यदि हम उसे छूते हैं जिसकी सतह हमको बिल्कुल समतल नजर आती है, वो कौन सा दर्पण हुआ? समतल दर्पण। जिसकी सतह उभरी हुई नजर आएगी, चमकदार सतह छूने पर, तो वो क्या, कौन सा दर्पण होगा? उत्तल दर्पण। और जिसकी सतह अंदर धसी हुई नजर आएगी वो होगा अवतल दर्पण। समस्या तो तब होगी जब हमको दर्पण को छूने से मना किया जाए। तीन दर्पण दूर में रख दिए गए हैं और हमको बोला जाए कि पहचानिए ये कौन सा दर्पण है, तब हम उस दर्पण से बनने वाले प्रतिबिंब को देखकर पहचानेंगे ये कौन सा दर्पण है। यदि प्रतिबिंब उल्टा बनता है तो नो डाउट वो कौन सा प्रतिबिंब है, वो वास्तविक प्रतिबिंब है और वास्तविक प्रतिबिंब का निर्माण सदैव ही अवतल दर्पण में होता है। लेकिन प्रतिबिंब सीधा बन रहा है, उस समय कंफ्यूजन है क्योंकि उसमें से तीनों में से कोई भी दर्पण हो सकते हैं। तो कैसे पहचानेंगे हम? सीधा हुआ प्रतिबिंब वस्तु के आकार का ही हुआ और उसमें लेटरल इन्वर्शन हुआ, यानी कि दायां का बायां शिफ्ट हुआ, तो वो दर्पण होगा समतल दर्पण। जैसा कि हम अपने रोज यूज़ करने वाले दर्पण में देखते हैं, हम खड़े होते हैं तो हम बराबर उसी हाइट के नज़र आते हैं, जैसे हैं वैसे ही हम दिखते हैं। बस यदि हम दायां हाथ उठाते हैं तो दर्पण में महसूस होता है कि जैसे कि बायां हाथ उठा रहे हैं, तो वहाँ पे लेटरल इन्वर्शन हो जाता है। तो इस प्रकार का दर्पण होगा समतल दर्पण। लेकिन सीधा प्रतिबिंब बने और वो वस्तु के आकार से बड़ा हो तो वो होगा अवतल दर्पण। लेकिन यदि सीधा प्रतिबिंब बने और वस्तु के आकार से छोटा बने तो वो होगा उत्तल दर्पण।